नमस्कार दोस्तों, मैं विनीत पटेल आज से स्टार्ट करने वाले हैं मध्य प्रदेश सामान्य बैंक। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि पटवारी में जो आपके क्वेश्चन पिछले एग्जाम में पूछे गए हैं तथा जिनके पूछे जाने की सर्वाधिक संभावना है, आज हम उन्हीं के क्वेश्चनों पर डिस्कशन करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं मध्य प्रदेश के गठन व पुनर्गठन से संबंधित। चलिए पहला क्वेश्चन हम देखते हैं कि सन उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद मध्य प्रदेश कितने क्षेत्रों व कितने प्रांतों में विभक्त था। ए ऑप्शन तीन क्षेत्र, बी दो क्षेत्र। हम बात कर रहे हैं सन उन्नीस सौ सैंतालीस की। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हमारा भारत आज़ाद होता है। उस समय हमारे भारत में पाँच सौ बावन देसी रियासतें होती हैं। तो हमारे उस क्षेत्र में जो भारत होता है उसे चार भागों में part A, part B, part C और पार्ट डी में विभक्त किया जाता है। तो हम इसमें पूछा गया है कि मध्य प्रदेश को कितने क्षेत्रों में विभक्त किया गया था। तो देखा जाए तो मध्य प्रदेश को चार क्षेत्र, ये चार क्षेत्र कौन-कौन से हैं पहले हम देखते हैं कि पहला भाग जो होता है हमारा सीपी एंड बरार होता है। दूसरा जो भाग होता है वो हमारा मध्य भारत होता है, और जो तीसरा भाग होता है हमारा वो विंध्य प्रदेश, और चौथा जो भाग होता है हमारा वो भोपाल स्टेट होता है। भोपाल स्टेट हमारा चौथा क्षेत्र होता है। तो इसका राइट है चार क्षेत्रों में विभक्त था। यदि यही क्वेश्चन बात करता कि हमारा मध्य प्रदेश 15 अगस्त 1947 के बाद कितने पार्टों में विभक्त था, यदि पार्ट की बात की गई होती तो हमारा मध्य प्रदेश तीन पार्टों में विभक्त था। कितने? तीन part, part A, part B और पार्ट सी में विभक्त था। ए के अंतर्गत सीपी एंड बरार आता था, बी के अंतर्गत मध्य भारत सेंट्रल इंडिया आता था, और सी के अंतर्गत हमारा विंध्य प्रदेश और भोपाल स्टेट आता था। लेकिन क्वेश्चन में बात की गई है कि 1947 के बाद मध्य प्रदेश कितने क्षेत्रों में विभक्त था, तो हमारा मध्य प्रदेश विभक्त था। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो दूसरा क्वेश्चन है हमारा 1956 के बाद भोपाल किस जिले की तहसील थी। क्वेश्चन में पूछा गया है कि 1956 के बाद भोपाल किस जिले की तहसील थी। तो मतलब 1956 में हमारा जो भोपाल है उस समय जिला नहीं था। भोपाल 1956 के समय जिला नहीं था। तो ये जिला कब बनता है? तो भोपाल आपका 26 जनवरी 1972 को उन्नीस सौ बहत्तर को जिला बनता है और जब भोपाल जिला बनता है तो उसके पहले यह सीहोर की तहसील हुआ करता था। किसकी? सीहोर की तहसील हुआ करती थी। अब बात करते हैं कि सीहोर किस ऑप्शन में है, तो सीहोर आपके डी ऑप्शन में है। तो भोपाल सीहोर की तहसील हुआ करती थी और भोपाल को जिले का दर्जा 26 जनवरी 1972 को मिलता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं कि विंध्याचल प्रदेश में कितनी रियासतें थीं। अब इसमें पूछा गया है कि विंध्याचल प्रदेश में कितनी रियासत थी, तो हमारा मध्य प्रदेश चार क्षेत्रों में विभक्त था, सीपी एंड बरार, मध्य भारत, विंध्य प्रदेश और भोपाल स्टेट था। इन्होंने पूछा है कि विंध्य प्रदेश, तो पार्ट सी की बात की जा रही है, तो विंध्य प्रदेश में कितनी रियासत थी। सबसे पहले हम बात करते हैं जो हमारा पार्ट ए हुआ करता था, CP and Berar. CP and Berar की बात करते हैं तो ये पार्ट ए का हिस्सा हुआ करता था, इसमें पंद्रह रियासतें हुआ करती थी। जो हमारा पार्ट बी था वो हमारा मध्य भारत था, सेंट्रल इंडिया हुआ करता था। सेंट्रल इंडिया में 26 रियासतें हुआ करती थी। अब बात करते हैं कि सी जो हमारा विंध्य प्रदेश था, विंध्य स्टेट था, तो विंध्य प्रदेश में 38 रियासतें हुआ करती थी। कितनी हुआ करती थी? 38 रियासतें हुआ करती थी। टोटल उस समय हमारे मध्य प्रदेश में 79 देसी रियासतें हुआ करती थी। तो क्वेश्चन में पूछा गया है कि विंध्य प्रदेश में कितनी रियासत थी, तो 38 देसी रियासतें हुआ करती थी। तो राइट ऑप्शन क्या होगा? बी, 38 राइट ऑप्शन होगा। विंध्याचल प्रदेश में 38 देसी रियासतें हुआ करती थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम देखते हैं कि फजल अली आयोग में इनमें से कौन व्यक्ति नहीं था। अब बात की गई है फजल अली आयोग की बात की गई है। फजल अली आयोग का जो गठन किया गया था वो दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन में किया गया था। इस आयोग का अन्य नाम था आपका राज्य पुनर्गठन आयोग। क्या था? राज्य पुनर्गठन आयोग इस आयोग का दूसरा नाम था। और फजल अली आयोग में तीन व्यक्ति प्रमुख थे। कितने व्यक्ति प्रमुख थे? तीन व्यक्ति प्रमुख थे। अब वो तीन व्यक्ति कौन-कौन से थे? पहले आपके थे फजल अली, ये इस आयोग के कौन थे आपके? अध्यक्ष थे फजल अली। दूसरे व्यक्ति थे आपके हृदयनाथ कुंजरू। कौन थे आपके? हृदयनाथ कुंजरू दूसरे व्यक्ति थे। और जो तीसरी व्यक्ति हमारे थे वो आपके थे के एम फन्नीकर तीसरे व्यक्ति थे। तो ये तीन व्यक्ति फजल अली आयोग या राज्य पुनर्गठन आयोग के प्रमुख व्यक्ति हुआ करते थे। इसमें से कौन से ऐसे व्यक्ति हैं जो इस आयोग में नहीं थे? तो इसका राइट ऑप्शन है महात्मा गांधी। तो महात्मा गांधी फजल अली आयोग के अध्यक्ष या इसके सदस्य नहीं थे। फिर हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि जिला पुनर्गठन आयोग की स्थापना कब हुई थी। तो क्वेश्चन किया गया है कि जिला पुनर्गठन आयोग था राज्य पुनर्गठन आयोग, जिसका नाम अन्य नाम था आपका फजल अली आयोग। अब यहाँ क्वेश्चन किया गया है कि बताइए जिला पुनर्गठन आयोग का का गठन कब किया गया था। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जिला पुनर्गठन आयोग का एक अन्य नाम था। क्या नाम था? अन्य नाम भी था जिसका नाम था वी आर दुबे. जिला पुनर्गठन आयोग का अन्य नाम था वी आर दुबे आयोग था। वी आर दुबे, इनकी अध्यक्षता में इस आयोग का गठन किया गया था। और जो वी आर दुबे आयोग आया था ये 1982 में आया था। 1982 में जिला पुनर्गठन आयोग की स्थापना की गई थी। तो राइट आंसर कौन सा है आपका? डी है। 1982 में जिला पुनर्गठन आयोग या वी आर दुबे आयोग का गठन किया गया था। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि राज्य पुनर्गठन आयोग की स्थापना कब हुई थी। तो इसमें <laughs> क्वेश्चन किया गया है राज्य पुनर्गठन आयोग की स्थापना कब की गई थी। तो राज्य पुनर्गठन आयोग का अन्य नाम रहता है आपका फजल अली आयोग। फजल अली आयोग। अभी इसके पहले हमने क्वेश्चन में देखा था कि फजल अली आयोग में तीन व्यक्ति होते हैं आपके, फजल अली होते हैं, हृदयनाथ कुंजरू होते हैं और आपके के एम पर्णिकर होते हैं। तो क्वेश्चन किया गया है कि राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन कब होता है। तो हमने देखा था कि फजल अली आयोग का गठन दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन में होता है। इसके जो अध्यक्ष होते हैं आपके फजल अली होते हैं और इसी आयोग का अन्य नाम क्या है आपका? राज्य पुनर्गठन आयोग है। इस हिसाब से हमारा राइट ऑप्शन आंसर क्या रहेगा? वी उन्नीस सौ तिरपन। उन्नीस सौ तिरपन को राज्य पुनर्गठन आयोग या फजल अली आयोग का गठन किया जाता है। इस, इस राज्य पुनर्गठन आयोग से देश में राज्यों की स्थापना व गठन का प्रावधान किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, सेंट्रल प्रोविंस एंड बरार नामक क्षेत्र की राजधानी क्या थी? इन्होंने पूछा है सीपी एंड की राजधानी क्या थी। इन्होंने पार्ट ए की बात की है। पार्ट ए का नाम क्या था हमारा? सीपी CP and Berar part A हुआ करता था, पार्ट बी हमारा मध्य भारत हुआ करता था, पार्ट बी का नाम क्या था हमारा? मध्य भारत था, और पार्ट सी का नाम क्या था हमारा? विंध्य प्रदेश और भोपाल स्टेट था। विंध्य प्रदेश और भोपाल स्टेट पार्ट सी के अंतर्गत आते थे। तो इन्होंने क्वेश्चन कहा है सीपी एंड बरार। तो सबसे पहले हम बात करते हैं <laughs> सीपी एंड बरार की। तो सीपी एंड बरार की जो राजधानी हुआ करती थी वो आपकी नागपुर हुआ करती थी। क्या राजधानी थी आपकी? नागपुर थी। और जो हमारा मध्य भारत हुआ करता था, सेंट्रल इंडिया, इसकी दो राजधानी हुआ करती थी। पहली आपकी होती थी इंदौर और दूसरी राजधानी थी आपकी ग्वालियर थी। और हम बात करते हैं पार्ट सी, विंध्य प्रदेश की राजधानी क्या थी? तो विंध्य प्रदेश की राजधानी रीवा हुआ करती थी। और भोपाल स्टेट अपने आप में एक स्टेट था, इसकी राजधानी भोपाल ही हुआ करती थी। तो क्वेश्चन में पूछा गया है कि सेंट्रल एंड प्रोविंस की राजधानी क्या थी? तो राइट ऑप्शन है हमारा डी, नागपुर। तो सीपी एंड बरार की जो राजधानी थी नागपुर थी। जो सेंट्रल और प्रोविंस है इसकी स्थापना नवंबर 1861 में की जाती है। किसकी स्थापना? सीपी एंड बरार की। सीपी सेंट्रल स्थापना 1861 में की जाती है। और बरार की कहानी क्या होती है, इससे 1936 में हैदराबाद के नवाब से, कहाँ के नवाब से? हैदराबाद के नवाब से लीज पर लिया गया था, इसलिए इसका नाम हम अलग-अलग पढ़ते हैं, सेंट्रल प्रोविंस एंड बरार के नाम से पढ़ते हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा। अगला क्वेश्चन है हमारा 26 जनवरी 1972 को मध्य प्रदेश में कौन-कौन, मध्य प्रदेश में कौन से जिले का गठन हुआ था। अब क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है कि जब हमारा मध्य प्रदेश 1 नवंबर 1956 को आजाद हो जाता है तो उसके बाद मध्य प्रदेश में बहुत सारे संभाग व जिलों का गठन किया जाता है। तो इस क्वेश्चन में पूछा गया है, बताइए इनमें से कौन सा ऐसा जिला है जिसका गठन 1972 में किया गया था। तो हम बात करते हैं 26 जनवरी 1972 को मध्य प्रदेश में, कहाँ पे? मध्य प्रदेश में दो जिलों का गठन किया जाता है। कितने जिलों का? दो जिलों का गठन किया जाता है। पहला जो गाँव बनता, पहला जो जिला बनता है आपका, वो पहला बनता है राजनंद गांव, राजनंद गांव बनता है। और जो दूसरा बनता है हमारा वो भोपाल जिला बनता है। तो इन दो जिलों का गठन किया गया था। भोपाल जिला आपका सीहोर से अलग होकर बनता है। किससे अलग होकर? सीहोर। और जो राजनंदगांव होता है वो दुर्ग से अलग होकर एक नया जिला बनता है। तो वर्तमान में देखा जाए तो जो हमारा राजनंदगांव है वो हमारा छत्तीसगढ़ में आता है। और भोपाल की बात करते हैं तो ये मध्य प्रदेश के अंतर्गत आता है और जो मध्य प्रदेश राज्य की राजधानी भी है। तो राइट आंसर कौन सा है हमारा? सी, भोपाल।
उन्नीस सौ बहत्तर को भोपाल जिले का गठन किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। एम एम सहदेव समिति या आयोग से मध्य प्रदेश में कितने जिलों का गठन हुआ था? तो हम बात करते हैं एम एम सहदेव समिति की। जो हमारी एम एम सहदेव समिति होती है, इसका जो गठन किया गया था वो 1998 उन्नीस में किया गया था। और हम बात करते हैं कि मध्य प्रदेश में उन्नीस को दो आयोग आते हैं। कौन से आयोग आते हैं? दो आयोग आते हैं। पहला आता है आपका वी आर दुबे आयोग आता है। कौन सा आयोग आता है आपका? वी आर दुबे आयोग आता है। इसके बारे में हमने देखा था कि इसी आयोग को जिला पुनर्गठन आयोग कहते हैं, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ बयासी को की गई थी। और जो दूसरा आयोग आता है हमारा, तो दूसरा जो आयोग रहता है हमारा एम एम सहदेव आयोग रहता है। कौन सा आयोग रहता है? एम एम सहदेव आयोग रहता है। तो क्या होता है कि उन्नीस में उन्नीस में मध्य प्रदेश में 16 जिलों का निर्माण होता है। कितने जिलों का होता है? मध्य प्रदेश में 16 जिलों का निर्माण होता है। अब इन 16 जिलों में जो बी आर दुबे आयोग था, इसके तहत जल्द 10 जिलों का गठन किया जाता है। कितने? 10 जिलों का गठन किया जाता है। और जो हमारा एम एम सहदेव समिति होती है, उसके द्वारा मध्य प्रदेश में 6 जिलों का गठन किया जाता है। तो राइट ऑप्शन क्या है इसका? ऑप्शन है। अब हम बात करते हैं जो छह जिले थे, तो छह जिलों में वर्तमान में मध्य प्रदेश में तीन हैं और तीन जिले आपके छत्तीसगढ़ में चले गए हैं। अब हम बात करते हैं तीन एमपी में स्थित हैं आपके और तीन आपके छत्तीसगढ़ जिले में चले गए हैं। तो जो मध्य प्रदेश में वर्तमान में उपस्थित हैं उन जिलों के बारे में हम बात करते हैं, तो वो तीन जिले कौन से हैं? पहले है आपका उमरिया, पहला जिला उमरिया है, दूसरा आपका हरदा है और तीसरा आपका नीमच है। कौन सा है? नीमच है। उमरिया, हरदा और नीमच वर्तमान मध्य प्रदेश जिले में स्थित है। अब बात करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। जो अगला क्वेश्चन है बताइए, किस संभाग का नाम बदलकर नर्मदापुरम किया गया है? अब इन्होंने पूछा है कि नर्मदापुरम किस जिले का नाम, किस संभाग का नाम बदलकर किया गया है। तो हम नर्मदापुरम की बात करते हैं तो जिस जिले से होकर नर्मदा नदी प्रवाहित होती है उनमें से किसी जिले का नाम नर्मदापुरम किया गया होगा। हम बात करते हैं ऑप्शन में कौन कौन सा है। जबलपुर, हाँ जबलपुर से नर्मदा नदी प्रवाहित होती है। फिर हमने देखा शहडोल, शहडोल में नर्मदा नदी नहीं होती है। फिर हमने देखा होशंगाबाद, फिर देखा उज्जैन, तो उज्जैन में तो नहीं है। हम बात करते हैं जबलपुर और होशंगाबाद की। तो होशंगाबाद की बात करते हैं तो 2022 में होशंगाबाद का नाम बदलकर क्या कर देते हैं, नर्मदापुरम कर दिया गया है। नर्मदापुरम होशंगाबाद जिले का नाम या होशंगाबाद जिले और होशंगाबाद संभाग का नाम बदलकर नर्मदापुरम कर दिया गया है। तो राइट आंसर है हमारा डी ऑप्शन, होशंगाबाद जिले का नाम नर्मदापुरम कर दिया गया है और होशंगाबाद संभाग का भी नाम बदलकर होशंगाबाद, होशंगाबाद संभाग का नाम बदलकर नर्मदापुरम संभाग कर दिया गया है। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं। जो हमारा अगला क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है कि 16 अगस्त 2013 को मध्य प्रदेश में कौन सा जिला बनता है। तो 16 अगस्त 2013 की बात हो रही है, तो 16 अगस्त 2013 को मध्य प्रदेश में एक जिला बनता है। कितना? एक जिला बनता है, एक जिले का गठन होता है। तो एक जिला कौन सा था आपका? आगर मालवा था। कौन सा था आपका? आगर मालवा एक जिला बनता है जो शाजापुर जिले से अलग होकर बनता है। किससे? शाजापुर जिले से होकर एक नया जिला बनता है मध्य प्रदेश में। तो राइट ऑप्शन क्या है हमारा? डी, आगर मालवा। 16 अगस्त 2013 को मध्य प्रदेश में आगर मल-, आगर मालवा जिला बनता है और शाजापुर से अलग होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर डिस्कशन करते हैं। अलीराजपुर के भावरा नामक स्थान का नाम बदलकर चंद्रशेखर आजाद नगर कब घोषित किया गया था? तो अलीराजपुर का जो भावरा नामक गांव है वहां पर शहीद चंद्रशेखर आजाद का जन्म हुआ था। उसमें हम देखते हैं कि भावरा का नाम जो चेंज किया गया था तो वो चंद्रशेखर क्या किया गया था? चंद्रशेखर आजाद नगर किया गया था। तो इसका जो नाम परिवर्तित किया गया था ये फरवरी 2010 में किया गया था। कब किया गया था? फरवरी 2010 में अलीराजपुर के भावरा गांव का नाम बदलकर चंद्रशेखर आजाद नगर कर दिया गया था। तो इसका राइट आंसर है हमारा फरवरी 2010। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। कोटा जिले की सिरोंज तहसील को मध्य प्रदेश के किस जिले में मिलाया गया था? ये बात हो रही है कि जब 1956 के बाद भाषा के आधार पर जो राज्यों का गठन किया जा रहा था तो उसमें एक कोटा जिले, जो राजस्थान का कोटा जिला था, उसकी एक तहसील थी आपकी सिरोंज तहसील थी। कौन सी तहसील थी? सिरोंज तहसील, जो मध्य प्रदेश के सीमा के अंतर्गत आ रही थी। तो मध्य प्रदेश के <laughs> सीमा के अंतर्गत आने के कारण इस कोटा जिले की सिरोंज तहसील को मध्य प्रदेश के विदिशा जिले में मिला लिया गया था। कहाँ मिला लिया गया था? विदिशा जिले में मिला लिया गया था। तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन सी, विदिशा आपका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, निवाड़ी जिला किस जिले से अलग होकर एक नया जिला बनता है? अब निवाड़ी की बात करते हैं तो जो निवाड़ी का गठन किया गया था अक्टूबर 2018 में किया गया था। ये मध्य प्रदेश का वर्तमान में गठन होने वाला एक नया जिला है जो मध्य प्रदेश का बावनवा जिला है। तो हम बात करते हैं निवाड़ी के बारे में बात कर लेते हैं। तो निवाड़ी में वर्तमान में तीन तहसील हैं। कितनी तहसील हैं आपकी? तीन तहसील हैं। क्या है कि वर्तमान में ये जिला बना है तो इससे अधिक क्वेश्चन बनने की संभावना बढ़ जाती है। तो पहली तहसील की हम बात करते हैं तो पहली तहसील है आपकी निवाड़ी, दूसरी तहसील है आपकी ओरछा और तीसरी है आपकी पृथ्वीपुर। ये तीन तहसील आती हैं आपके निवाड़ी डिस्ट्रिक्ट में आती हैं। और जो निवाड़ी को मध्य प्रदेश का सबसे नया जिला और बावनवा जिला घोषित किया गया है वह बुंदेलखंड का एक क्षेत्र आता है टीकमगढ़। तो टीकमगढ़ से अलग होकर एक नया जिला बनाया गया है जिसका नाम है आपका निवाड़ी। और इसका जो गठन किया गया था 2018 में निवाड़ी का गठन किया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं। अलीराजपुर जिले का गठन कब किया गया था? अब बात हो रही है अलीराजपुर जिले की बात हो रही है तो अलीराजपुर जिले का गठन 2008 में किया गया था। अब मध्य प्रदेश में 2008 में दो जिलों का गठन होता है। पहला होता है आपका अलीराजपुर, कौन सा होता है आपका? अलीराजपुर बनता है। और जो सेकंड जिला बनता है वो हमारा सिंगरौली बनता है। कौन सा जिला बनता है आपका? सिंगरौली नेक्स्ट जिला बनता है। लेकिन बात करते हैं कि अलीराजपुर सिंगरौली में कौन सा जिला कब बनता है। तो अलीराजपुर की हम बात करते हैं तो अलीराजपुर जिला हमारा 17 मई 2008 को बनता है। और सिंगरौली की बात करते हैं तो सिंगरौली हमारा 24 मई 2008 को एक नया जिला बनता है। और क्वेश्चन में पूछा गया है कि अलीराजपुर का गठन कब होता है, तो 17 मई 2008 को होता है। तो राइट ऑप्शन क्या है हमारा? 17 मई 2018 को अलीराजपुर एक नया जिला बनता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है 1947 के बाद भोपाल स्टेट के प्रमुख व्यक्ति कौन थे? अब ये बात हो रही है आफ्टर 1947, 1947 के बाद मध्य प्रदेश में भोपाल स्टेट के प्रमुख व्यक्ति कौन हुआ करते थे? तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसके ऑप्शन पे बात करते हैं। तो पहला ऑप्शन दिया जो पंडित रविशंकर शुक्ल थे, ये हमारे पार्ट ए के प्रमुख व्यक्ति हुआ करते थे। और जो हमारे सबसे दूसरे व्यक्ति हैं, हम पार्ट सी की बात करते हैं, पार्ट बी की बात करते हैं, शंकर दयाल शर्मा। शंकर दयाल शर्मा हमारे पार्ट सी के प्रमुख व्यक्ति हुआ करते थे। शंभुनाथ शुक्ल की बात करते हैं, ये भी पार्ट सी के विंध्य प्रदेश के आपके प्रमुख व्यक्ति थे। और लीलाधर जोशी हैं, ये हमारे पार्ट बी के मध्य भारत के प्रमुख व्यक्ति हुआ करते थे। पार्ट ए का नाम क्या था हमारा? सीपी एंड बरार था। क्या था? सीपी एंड बरार था। अब पार्ट सी की बात करते हैं तो पार्ट सी में दो क्षेत्र आते थे। पहला आता था आपका विंध्य प्रदेश, कौन सा आता था? विंध्य प्रदेश। और दूसरा आता था हमारा भोपाल स्टेट आता था। कौन सा आता था? भोपाल स्टेट। और पार्ट बी के अंतर्गत हमारा <coughs> मध्य भारत आया करता था। ठीक है, तो क्वेश्चन में पूछा गया है भोपाल स्टेट के प्रमुख व्यक्ति कौन थे। अब पार्ट सी के अंतर्गत आता था आपका भोपाल स्टेट, तो भोपाल स्टेट के प्रमुख व्यक्ति हुआ करते थे आपके शंकर दयाल शर्मा। तो राइट ऑप्शन है आपका बी, शंकर दयाल शर्मा भोपाल स्टेट के प्रमुख व्यक्ति हुआ करते थे। और इनकी एक खास बात है कि ये आगे चलकर भारत के, कहाँ के? भारत के नौवें राष्ट्रपति बनते हैं। आगे चलकर भारत के नौवें राष्ट्रपति बनते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है हमारा, इनमें से किस प्रांत या क्षेत्र की दो राजधानियां थी? इन्होंने पूछा है इनमें से कौन से ऐसा पार्ट था, ऐसा कौन सा हिस्सा था मध्य प्रदेश का जिसकी दो राजधानियां हुआ करती थी। हमने देखा part A, part B, part C, इनमें जो क्षेत्र आते थे इनमें से किस क्षेत्र की दो राजधानियां थी। सबसे पहले हम बात करते हैं पार्ट ए की, सीपी एंड बरार की। सीपी एंड बरार की राजधानी हुआ करती थी आपकी नागपुर हुआ करती थी। जो हमारा बी ऑप्शन है विंध्याचल प्रदेश, विंध्याचल प्रदेश है हमारा, इसकी राजधानियां, इसकी राजधानी कितनी थी आपकी? एक थी रीवा, रीवा हुआ करती थी। अब आता है हमारा मध्य भारत, तो जो हमारा मध्य भारत था इसकी दो राजधानियां हुआ करती थी। पहला आता है आपका इंदौर और दूसरा आता है हमारा ग्वालियर। तो मध्य भारत था हमारा, तो मध्य भारत की दो राजधानियां थी। और भोपाल स्टेट अपने आप में एक स्टेट हुआ करता था, इसकी राजधानी स्वयं भोपाल ही हुआ करती थी। तो राइट आंसर क्या है कि इन्होंने पूछा है कि दो राजधानियां किसकी हुआ करती थी, तो मध्य भारत की दो राजधानियां हुआ करती थी, इंदौर व ग्वालियर। इंदौर आपकी फाइव पॉइंट कितनी? 5.5 माह के लिए थी और ग्वालियर आपकी 6.6 6.5 माह के लिए हुआ करती थी। इसमें से भी क्या होता था, जो आपकी इंदौर थी ये आपकी ग्रीष्मकालीन राजधानी थी। कौन सी राजधानी थी? ग्रीष्मकालीन। और ग्वालियर आपकी शीतकालीन राजधानी हुआ करती थी। ये आफ्टर 1947 की बात हो रही है कि मध्य भारत की दो राजधानी हुआ करती थी। पहली आपकी इंदौर हुआ करती थी जो 5.5 माह के लिए हुआ करती थी, और दूसरी होती थी ग्वालियर जो 6.5 माह के लिए हुआ करती थी। जो इंदौर आपकी राजधानी हुआ करती थी वह आपकी ग्रीष्मकालीन राजधानी थी, और जो ग्वालियर थी वो आपकी शीतकालीन राजधानी हुआ करती थी। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मध्य प्रदेश में 1980 में कितने संभागों का गठन किया जाता है? अब बात करते हैं 1980 की। तो 1980 में मध्य प्रदेश में दो संभागों का गठन होता है। पहला संभाग बनता है आपका बस्तर संभाग और दूसरा संभाग बनता है आपका चंबल संभाग बनता है। तो वर्तमान में जो बस्तर है आपका छत्तीसगढ़ का हिस्सा है और जो चंबल है आपका मध्य प्रदेश का हिस्सा है। अब क्वेश्चन में पूछा गया है 80 में कौन सी 1980 में कितने संभाग बनते हैं, तो राइट ऑप्शन कितना है? दो। तो राइट ऑप्शन डी आपका 1980 में दो संभागों का गठन किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं हम। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि 15 अगस्त 2003 को कौन-कौन से जिले बनते हैं। ये बात हो रही है कि मध्य प्रदेश के पुनर्गठन के बाद, तो मध्य प्रदेश का जो पुनर्गठन होता है 1 नवंबर 2000 को मध्य प्रदेश का पुनर्गठन होता है। तो मध्य प्रदेश के पुनर्गठन के बाद 15 अगस्त 2003 को कौन-कौन से जिले आपके मध्य प्रदेश में बनते हैं? तो 15 अगस्त 2003 को मध्य प्रदेश में तीन जिलों का गठन किया जाता है। अब वो तीन जिले कौन-कौन से होते हैं आपके? पहला होता है आपका अशोकनगर, पहला जिला कौन सा होता है आपका? अशोकनगर। दूसरा बनता है आपका अनूपपुर, दूसरा जिला बनता है आपका अनूपपुर बनता है। और तीसरा जो जिला बनता है आपका वो रहता है आपका बुरहानपुर। ये तीन जिले आपके 15 अगस्त 2003 में बनते हैं। अब इनमें से राइट ऑप्शन कौन सा है, किसमें अशोकनगर, अनूपपुर और बुरहानपुर नजर आ रहा है? तो राइट ऑप्शन है आपका डी, अशोकनगर, अनूपपुर का जो गठन किया जाता है मध्य प्रदेश में वो 15 अगस्त 2003 को मध्य प्रदेश में तीन जिलों का गठन करते हैं। अशोकनगर, अनूपपुर और बुरहानपुर का गठन 2003 को किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं। जेवीपी आयोग का गठन कब किया जाता है? अब क्वेश्चन है कि जेबीपी आयोग का गठन कब किया जाता है? तो ये क्वेश्चन की बात हो रही है 15 अगस्त 1947 की बात की बात है कि क्या होता है कि जब हमारा भारत आज़ाद होता है उस समय हमारे देश में कुछ क्षेत्रों में भाषा के आधार पर राज्य बनाने की मांग चलती है। तो क्या होता है कि एक 1948 में एक आयोग आता है, एस के धर आयोग आता है। कौन सा आयोग आता है? एस के धर आयोग आता है। तो इस आयोग के द्वारा एक रिपोर्ट तैयार की जाती है कि इसका जो पहले इसका उद्देश्य क्या रहता है कि इसका उद्देश्य रहता है कि आपको ये पता लगाना है कि देश में भाषा के आधार पर जो मांग चल रही है कि भाषा के आधार पर राज्यों का गठन होना चाहिए या फिर नहीं होना चाहिए। तो ये, ये आयोग होता है, ये भाषा के आधार पर मना कर देता है कि देश में भाषा के आधार पर राज्यों का गठन नहीं किया जाना चाहिए। फिर क्या होता है, जो कांग्रेस कमेटी होती है, कांग्रेस सरकार होती है, तो वह तीन व्यक्तियों को सेलेक्ट करती है और एक नया आयोग बनाती है, जेवीपी आयोग। तो इस आयोग का मकसद क्या रहता है, उद्देश्य क्या रहता है कि जो आपकी एस के धर आयोग की रिपोर्ट आई है उसकी जांच करना होता है। और दूसरा उद्देश्य इसका रहता है कि देश में जो लोग मांग कर रहे हैं कि वास्तव में भारत में राज्यों का जो गठन किया जाना चाहिए भाषा के आधार पर होना चाहिए या फिर नहीं होना चाहिए। तो जेवीपी आयोग आता है तो इसमें तीन व्यक्ति होते हैं आपके, जे, वी और पी। जे से आपके रहते हैं जवाहरलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू। बी से आपके वल्लभ भाई पटेल होते हैं, सरदार वल्लभ भाई पटेल। और पी से हमारे पट्टाभी सीतारमैया होते हैं। कौन होते हैं? पट्टाभी सीतारमैया होते हैं, पट्टाभी सीतारमैया होते हैं। इन तीनों व्यक्तियों को मिलाकर एक आयोग का गठन किया जाता है जिसका नाम जेवीपी आयोग रखा जाता है। और जेवीपी आयोग का जो गठन किया जाता है, जेवीपी आयोग का गठन जो किया जाता है वो दिसंबर 1948 में किया जाता है। कब किया जाता है? दिसंबर 1948 में किया जाता है। तो राइट ऑप्शन क्या है? जेवीपी आयोग का गठन 1948 को किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। मध्य प्रदेश का पुनर्गठन कब किया गया था? अब बात चल रही है मध्य प्रदेश के पुनर्गठन की बात हो रही है, गठन की बात नहीं हो रही है। इन्होंने पूछा है पुनर्गठन। पुनर्गठन का आशा है कि मध्य प्रदेश का फिर से गठन कब होता है। जब मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ एक नया जिला बनता है, नया राज्य बनता है, तब मध्य प्रदेश का पुनर्गठन होता है। एक नवंबर 2000, कब? 1 नवंबर 2000 को मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ एक नया राज्य बनता है।
तो इस घटना को पुनर्गठन का नाम दिया गया था। क्या नाम? पुनर्गठन कहा गया था। जब मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ अलग हुआ था तो 16 जिलों को लेकर, कितने जिले? 16 जिलों को लेकर व तीन संभाग को लेकर एक नया राज्य बनता है, जो देश का 26वां राज्य बनता है। <laughs> जब मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ अलग होता है तो वह 16 जिले व तीन संभाग को लेकर एक नया राज्य बनता है और देश का 26वां राज्य बनता है। और इस घटना को मध्य प्रदेश का पुनर्गठन कहा गया था, जब मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ अलग राज्य बन जाता है। तो 1 नवंबर 2000 कौन सा ऑप्शन है हमारा? वी। 1 नवंबर 2000 को मध्य प्रदेश का पुनर्गठन किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं। वर्तमान में मध्य प्रदेश सरकार ने कितने नए जिलों के गठन को मंजूरी दी है? अब बात चल रही है वर्तमान में मध्य प्रदेश में कितने जिलों को गठन की मंजूरी दी है। तो बात करते हैं कि वर्तमान में मध्य प्रदेश में बावन जिले और दस संभाग हैं और प्रेजेंट में जो देखा जाए तो चार जिलों को प्रस्तावित किया गया है। अब ये चार जिले कौन-कौन से हैं? सबसे पहले हम बात करते हैं नागदा। जो नागदा आपका नया जिला बन रहा है वो आपका उज्जैन से अलग होकर बन रहा है। सेकंड है आपका मैहर जिला। मैहर जिला बन रहा है हमारा जो सतना जिले से आपका अलग होकर एक नया जिला बन रहा है। फिर एक बन रहा है हमारा चाचौड़ा। चाचौड़ा जो जिला है वो गुना से आपका अलग हो रहा है। और जो चौथा जिला है हमारा वो बागली है। कौन सा है आपका? बागली है, जो आपका देवास से अलग हो रहा है। कहाँ से? देवास से अलग हो रहा है। ठीक है, तो जो चार जिले हैं जो वर्तमान में प्रस्तावित किए गए हैं, कौन सा? नागदा, मैहर, चाचौड़ा और बागली जिला है। तो राइट ऑप्शन कौन सा है? प्रस्तावित हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में मध्य प्रदेश में कितने जिले व संभाग स्थित हैं? तो बात चल रही है 2023 की बात चल रही है। तो वर्तमान में कितने जिले हैं आपके? तो वर्तमान में मध्य प्रदेश में बावन जिले व दस संभाग स्थित हैं और जिनमें से चार जिले अभी वर्तमान में प्रस्तावित हैं। तो राइट ऑप्शन क्या है? बावन जिले व दस संभाग। तो बावन जिले और दस संभाग मध्य प्रदेश में वर्तमान में स्थित हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक नवंबर 2000 के पहले मध्य प्रदेश में कितने जिले व संभाग थे? ये बात की जा रही है कि मध्य प्रदेश के पुनर्गठन के पहले की बात है। जब मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ अलग नहीं होता है तब की बात ये की जा रही है कि उस समय मध्य प्रदेश में कितने जिले व कितने संभाग थे। चलिए देखते हैं, एक नवंबर 2000 के पहले की बात हो रही है। वर्तमान में हम देखते हैं कि वर्तमान में कब, वर्तमान में बावन जिले और 10 संभाग आपके स्थित हैं। लेकिन एक नवंबर उन्नीस एक नवंबर 2000 के पहले की बात करें, एक नवंबर 2000 पहले जब मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ एक हुआ करते थे तो उस समय इकसठ जिले थे। कितने जिले थे आपके? इकसठ जिले और 12 संभाग हुआ करते थे। कितने? इकसठ जिले और 12 संभाग हुआ करते थे 1 नवंबर 2000 के पहले। तो राइट ऑप्शन क्या है हमारा? सी ऑप्शन सही है, इकसठ जिले और 12 संभाग हुआ करते थे। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस संशोधन अधिनियम के द्वारा मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ एक नया राज्य बनता है? अब इसमें क्वेश्चन किया गया है कि जब मध्य प्रदेश को छत्तीसगढ़ से अलग किया गया था तो कौन सा संविधान संशोधन के माध्यम से मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ को अलग किया गया था? तो अब बात करते हैं, तो छत्तीसगढ़ कौन सा? छत्तीसगढ़ संशोधन विधेयक, छत्तीसगढ़ संशोधन विधेयक 2000 पारित किया गया था जब मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ आपका एक अलग राज्य हो रहा था। तो इसको 31 जुलाई, कब? 31 जुलाई को लोकसभा में, कहाँ पे? लोकसभा में। फिर इसके बाद 9 अगस्त को पारित किया गया था, राज्यसभा में पारित किया गया था। तो 31 जुलाई में ये राज्यसभा में पास हो गया था, सॉरी लोकसभा में पास हो गया था, 9 अगस्त को राज्यसभा में पास हो गया था। और 24 अगस्त, कब की बात है ये? 24 अगस्त को राष्ट्रपति के आर नारायण, राष्ट्रपति के आर नारायण ने इस बिल पर हस्ताक्षर किए थे और छत्तीसगढ़ एक नया राज्य अस्तित्व में आ गया था। और जो संविधान संशोधन किया, संविधान संशोधन किया गया था। और राइट ऑप्शन है हमारा चौरासीवा संविधान संशोधन। आज के इस वीडियो में हमने मध्य प्रदेश के गठन से लेकर पुनर्गठन तक के सभी क्वेश्चन देखे जो हमारे मध्य प्रदेश के सभी प्रतियोगिता परीक्षाओं में पूछे गए हैं और सर्वाधिक पूछे जाने की संभावना है। चलिए नेक्स्ट वीडियो बहुत जल्द अपलोड किया जाएगा और ऐसे कुछ क्वेश्चन लाए, लाए जाएंगे मध्य प्रदेश के राष्ट्रीय उद्यान और राष्ट्रीय अभयारण्य से संबंधित जो आगामी परीक्षा में पूछे जाने की संभावना है। Thank you so much.